हेलो किसान भाइयों, किसान भाइयों फिर से मैं आ चुका हूँ आज एक न्यू वीडियो लेके। और इसी वीडियो में आज हम बात करने वाला हूँ Vietnam super early jackfruit के बारे में। इसका कितने साल बाद इसमें फ्रूट आता है और इसका प्लांट कित, कितना हाइट तक होता है, पूरा डिटेल्स आज हम बात करने वाला है Vietnam super early jackfruit के बारे में। किसान साथियों, आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट एंड तक देखिए। इसी वीडियो में मैं बहुत कुछ बताने वाला हूँ Vietnam super early jackfruit के बारे में। किसान साथियों, अभी जो देख रहे हो मेरे सामने जो प्लांट, ये है आपको Vietnam super early jackfruit का प्लांट है। और ये पुराना कटिंग वाला प्लांट रहते हैं, ठीक है। हमारी जो मदर गाछ रहते हैं उसके साथ ये जोड़ ग्राफ्टेड रहते हैं। और देखिए इसमें बहुत ही छोटा छोटा इसमें देखिए फ्रूट आ रहा है अभी आज की डेट में। आज नवंबर महीने का 25 तारीख है और देखिए इसी महीने में इसका फ्रूटिंग आना शुरू होता है। किसान साथियों, हमारे पास जो प्लांट अभी दिख रहा है वो सामने, ये आपको एक एक फीट इसका हाइट होगा। और देखिए इसमें फ्रूट अभी से लग रहा है, लेकिन जो कमर्शियली खेती करने के लिए छोटा प्लांट में फ्रूट नहीं लेना चाहिए। मैं आप सभी भाइयों को दिखाने के लिए ये प्लांट कितना साल इसमें बाद फ्रूट आता है वही दिखाने के लिए मैं आपको ये प्लांट दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे मैं जितना भी प्लांट रखा हूँ, ये हमारे पास जो प्लांट था वो पुराना कटिंग वाला प्लांट था। नया प्लांट में फ्रूटिंग आने में और कुछ दिन देर होगा, एक डेढ़ महीने, लेकिन इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इसमें फ्रूट आता है जो वियतनाम सुपर अर्ली रहते हैं। और इसका सब्जी भी बनते हैं और पकने के बाद भी खाया जाता है। और ये आपको जब प्लांट बड़ा हो जाते हैं उसी टाइम में लगभग कम से कम एक एक फ्रूट का साइज़ सात आठ किलो तक तो कम से कम आ जाता है। और मार्केट में इसका अच्छा खासा डिमांड रहते है। कोई भी भाई लोग इसका कॉमर्शियली खेती करना चाहते हो तो कर सकते हो। जो देख सकते हो हमारे पास जो प्लांट है स्टॉक में है, वही प्लांट बहुत ही अच्छा कंडीशन का प्लांट है। एक से डेढ़ फीट दो फीट बहुत सारी हाइट का है। कोई भी भाई को चाहिए जितना हाइट का प्लांट चाहिए वो मिल जाएगा। वियतनाम सुपर अर्ली आपको एक साल में ही फ्रूट देना शुरू हो जाता है, लेकिन प्लांट बड़ा होने तक आपको वेट करना चाहिए, उसके बाद ही इसमें से फ्रूट लेना चाहिए। देखिए बहुत ही अच्छा कंडीशन की प्लांट है। और भी जो प्लांट हमारे पास है आ, वो भी मैं दिखा रहा हूँ। देखिए जो ग्राफ्टिंग कर हमारे जो मदर घास है आ, उसी में हमने ग्राफ्टिंग करके रखा है।
ये जो देख रहे हो
बहुत ही अच्छा दिख रहा है और बहुत ही अच्छा कंडीशन की प्लांट है।
आपको ये प्लांट बहुत ही होलसेल रेट पे आपको मिल जाएगा। हमारी नर्सरी से लीजिए, कमर्शियली खेती कीजिए। इसका खेती करने में आपको बहुत ही अच्छा मुनाफा आएगा। आ, एक साल की पौधा में भी फ्रूट आता है, कम से कम दस बारह किलो फ्रूट आ जाता है। लेकिन आपको दो ढाई साल बाद इसमें से आप फ्रूट निकलेगा तब लीजिएगा, तो उसी टाइम में एक एक प्लांट से आपको कम से कम पचास साठ किलो तक इसको में से फ्रूट आपको मिल सकता है। देखिए ये आपको बहुत ही अच्छा कंडीशन की प्लांट, ये प्लांट आप ले सकते हो। हम पूरा ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी करते हैं। और जितना भी आपको जैक फ्रूट के अंदर जो वैरायटी है, सबसे बढ़िया वैरायटी है आपको Vietnam super early jackfruit का ही। और आपको आप इसका भी पहचान कर पाओगे। इसकी जो पत्ता अभी दिखा रहा हूँ मैं, इसका पत्ता थोड़ा सा प्लेन सा होता है और जो भी वैरायटी रहते हैं वो आपको थोड़ा सा उसका पत्ता अलग होता है। अब देख के ही आप समझ जाओगे कि इसका पत्ता भी अलग-अलग होता है देखने में। और इसका पत्ता बहुत ही बड़ा भी है, चौड़ा भी है। देखिए जो मदर है उसी में देखिए इसका पत्ता थोड़ा सा चौड़ा और पूरा प्लेन रहते है ये उसका ऊपर का हिस्सा। और जो है उसका कट्टा कट्टा टाइप का रहते हैं और अलग-अलग जो वैरायटी रहते हैं। पूरा ओरिजिनल है। इस प्लांट हमारे पास से ले सकते हो पूरा गारंटी के साथ। बहुत ही अच्छा प्लांट है। हम पूरा ऑल ओवर इंडिया सप्लाई करते हैं बाय ट्रेन, कुरियर, ट्रक से भी। ज़्यादा ज़्यादा प्लांट चाहिए तो ज़रूर हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट कीजिए, होलसेल प्राइस में आपको मिल जाएगा। हमारे पास आपको जैक फ्रूट का प्लांट पूरा अवेलेबल मिल जाता है।